दोस्तो सुंदर्बन भारत और बंगला देश के सीमा पर इस्थित एक बेहधी प्राकृतिक खूपसूर्ती से भराड डेल्टा छेत्र है जो खास कर रोयल बंगाल टाइगर के लिए पूरी दुनिया में परसिद्ध है यहां रहने वाले जंगली जीवों की सुरक्षा के लिए सरकार ने इस छेत्र को राष्टे उद्धाउन गोसित कर दिया है दोस्तो सुंदर्बन डेल्टा में बंग जीव के अलावा बनस्पतियों की कई अनोखी और दुरलब परजातियां पाई जाती है और यहां सुंदरी नाम के पेंड भारी संख्यां में पाए जाते हैं जिसके कारण ही इस डेल्टाई छेत्र का नाम सुंदर्बन डेल्टा पड़ा तो आएए दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग सुंदर्बन डेल्टा के बारे में कुछ महतपुर्ण एवं रोचक जानकारियों को जानते हैं तो दोस्तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर किजेगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो सुंदर्बन में अस्तंधारियों की पचास से अधीग परजातियां पाई जाती है इसके अलावा 60 से जादा रेंगने वाले जीवों की परजातियां और 300 से जादा पक्षियों और बनस्पतियों की परजातियां पाई जाती है सुंदर्बन में तरहतरे की बनस्पतियां पाई जाती है जो पूरी दुनिया में सिर्फ यहां पर ही मिलती है दोस्तो सुन्दरबन में मौझूद मैंग्रोज जंगल यहां के रोयल बंगाल टाइगर का घर माना जाता है जो की दलदली जमीन पर बना हुआ है दोस्तो मैं आपको बता दू कि सुन्दरबन 10,000 बर्ग किलोमीटर के छेतर फल में फैला हुआ है जिसमें से 6,000 बर्ग किलोमीटर बंगला देश में आता है और भारत में लगबग 4,000 बर्ग किलोमीटर आता है दोस्तो सुन्दरबन 20 का सबसे बड़ा डेल्टा है गंगा और बरहमकूत्र दोनों नदियों के एकिकरन से बने इस डेल्टा को बंगाल डेल्टा या ग्रीन डेल्टा भी कहा जाता है दोस्तो सुन्दरबन सर्वादिक हरा भरा रहने बाला बन है इसका कारण यहां पर होने बाली सर्वादिक बर्सा है सुन्दर्बन को बर्साबन भी कहा जाता है दोस्तो यह जनकर आपको हैरमनी होगी की सुन्दर्बन का विसाल डेल्टा 54 छोटे छोटे दुईपों का समू है दोस्तो सुन्दर्बन डेल्टा में भूमी का ढाल अतियंत कम होने के कारण यहां गंगा नदी अतियंत धीमी गती से बहती है और गंगा नदी अपने साथ लाई गई मिट्टी को मुहने पर जमा कर देती है जिसके कारण डेल्टा का अकार बढ़ता जाता है और नदी की कई धाराएं और उप धाराएं बन जाती है दोस्तो सुंदरबन को युनेसको द्वारा वर्ल्ड हरिटेज साइड में विसामिल किया गया है और सुंदरबन डेल्टा बंगाल बेसिन से जुड़ा विसोका सबसे चौडा, गहडा और सबसे सकडिय डेल्टा है तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अब हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ